हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल Archana Online Classes में। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप लोग का जो दरोगा भर्ती का जो एग्ज़ाम जो होने वाला था आप लोग का, इसके लिए जो है Admit Card जारी कर दिया गया और जून में यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो शारीरिक जांच परीक्षा होगी, यहाँ पर जो है आप लोग का Admit Card जारी कर दिया गया है। तो आगे पर आगे हम वीडियो में देखते हैं कैसे आप लोग जो है यहाँ पर इस Admit Card को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर बताया जा रहा है सबसे पहले कि बिहार पुलिस में जो 1275 दरोगा के पदों पर बहाली को लेकर तीसरे चरण की शारीरिक जांच परीक्षा का कैलेंडर जो है वह जारी हो चुका है। यानी कि ये जो बहाली थी हमारी, यह 1275 यहाँ पर जो है पदों पर बहाली निकली थी, तो इसके लिए शारीरिक जांच परीक्षा का जो कैलेंडर है वह जारी कर दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर आगे बताया जा रहा है आप लोग की जो जून के दूसरे सप्ताह से शुरू होने वाली इस जांच परीक्षा को लेकर बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने अपने आधिकारिक वेबसाइट पर E W sorry E admit card जो है वह जारी कर दिया गया। यानी कि जो बिहार पुलिस का जो अपने बिहार पुलिस अपर सेवा जो आयोग है, इसके जो है ऑफिशियल वेबसाइट जो है, आधिकारिक वेबसाइट, इस पर जो आप लोग का डमिट का सॉरी Admit Card जो है वह जारी कर दिया गया है। और यह जो एग्ज़ाम है जून के दूसरे सप्ताह से यहाँ पर शुरू होने वाली है। और नेक्स्ट यहाँ पर बताया जा रहा है मुख्य लिखित परीक्षा से चुने गए यहाँ पर 7623 अभ्यर्थी रजिस्ट्रेशन आईडी या मोबाइल नंबर के साथ जन्म तिथि व कैप्चा को डाल करके और अब ई Admit Card जो है डाउनलोड कर सकते हैं। यानी कि जो मुख्य लिखित परीक्षा हुई थी उससे से जो है कितने अभ्यर्थी 7623 जो अभ्यर्थी चुने गए हैं, तो इसके लिए जो है वो अपने रजिस्ट्रेशन आईडी या फिर मोबाइल नंबर को डाल के और इसके साथ ही जन्मतिथि डेट ऑफ बर्थ को डालेंगे और कैप्चा को डालकर अपना Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं। मुख्य परीक्षा से जो यहाँ पर बताया जा रहा है पद के छः गुना अभ्यर्थियों का हुआ चयन, दरोगा के इन पदों पर बहाली को लेकर नवंबर 2023 में आवेदन की प्रक्रिया हुई थी। यानी कि अगर हम बात करें कि इसमें यह जो हमारी बहाली की थी 1275 पदों पर, तो इसके लिए आवेदन प्रक्रिया की, तो यह जो है नवंबर 2023 में ही जो आवेदन की प्रक्रिया हुई थी इसके लिए। और आवेदन के आधार पर हुई प्रारंभिक परीक्षा से 25,405 अभ्यर्थियों का चयन हुआ। यानी कि जो पहली प्रारंभिक परीक्षा हुई तो 1275 पद के लिए, तो उसमें से जो है 25,405 जितने फॉर्म फिलअप हुआ था उसमें से 25,405 जो अभ्यर्थी हुए उनका चयन हुआ दूसरे चरण के लिए। और जब दूसरे चरण की जो मुख्य लिखित परीक्षा यहाँ पर हुआ, फिर फरवरी 2023-24 में हुई मुख्य पर, लिखित परीक्षा से पद के करीब छः गुना अभ्यर्थियों का चयन जो है वह तीसरे चरण की शारीरिक जांच परीक्षा के लिए हुआ है। यानी कि जो सबसे पहले जो यहाँ पर 25,405 जो अभ्यर्थियों का चयन हुआ था दूसरी चरण की मुख्य लिखित परीक्षा के लिए, और उसके बाद जो फरवरी 2024 में यहाँ पर जो दूसरी चरण का जो मुख्य परीक्षा हुआ वह हुआ, तो उसके बाद करीब जो यहाँ पर जो हमारा पद है 1275, तो इसके छः गुना यहाँ पर जो है अभ्यर्थियों का चयन जो है तीसरे चरण की शारीरिक जांच परीक्षा के लिए हुआ। यहाँ पर देख सकते हैं 7,623 अभ्यर्थी है कुल।
और इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी जो दौड़, ऊँची व लंबी कूद, गोला फेंक प्रतिस्पर्धा में भाग लेने के साथ ही प्रमाण पत्रों की जाँच प्रक्रिया से भी गुजरेंगे। यानी कि इस परीक्षा में आप लोग को यहाँ पर जो अभ्यर्थी को दौड़ होने वाली है, ऊँची कूद होगी, लंबी कूद होगी, गोला फेंक होगा। इसके साथ ही यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और सारी क्रिया से यहाँ पर जो है गुजरेंगे, वे सारे यहाँ पर प्रक्रिया की जाएगी। तो इसका जो है Admit Card जारी हो चुका है। जून में शारीरिक जाँच एंड जून के जो दूसरे सप्ताह में आप लोग का शारीरिक जाँच परीक्षा यहाँ पर जो है फ़िज़िकल जिसे हम लोग कहते हैं स्टार्ट होने जा रहा है। तो ये हमारा फुल नोटिफिकेशन था। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वैसे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.